Hi everyone, this is your very own Ankita Sharma और आज मैं एक बार फिर से हूँ पापा के साथ। तो हम आए हैं फ़िलहाल छोटा Shimla आशियाना में बैठे हैं। तो हमने ऑर्डर करा था हॉट डॉग और burger, what I should call it. तो हमने सोचा कि इसे हाफ हाफ खाया जाए क्योंकि मैंने कभी यहाँ पर ट्राई नहीं किया और पापा को वैसे ही ऐसी चीज़ें पसंद नहीं हैं। तो फोर्सफुली मैंने पापा को ऑफ़र किया है ये। तो पापा मना कर रहे थे कि हॉट डॉग कौन खाता है, तो पापा नहीं वैसे फास्ट फूड पसंद करते हैं ज़्यादा खाना, पर हम लोगों ने फिर भी ऑर्डर करा। हमने सोचा यहाँ बैठकर हम क्या ही लें क्योंकि कुछ इंडियन इनके पास अभी तक बना नहीं था, तो हमें कुछ ऐसे ही फास्ट फूड ट्राई करना पड़ा। तो हम वेट कर रहे थे हमारी चाय आने का क्योंकि पापा चाय पी लेंगे और पापा को वैसे भी अपनी किसी फ्रेंड का फ़ोन आ गया तो पापा उनसे बात कर रहे थे, तो मुझे वेट करना पड़ा कि पापा कब फ्री होते हैं, so that I can teach papa how to eat hot dog <laughs> या बर्गर। तो मैं बस वही इंतज़ार कर रही थी। तब तक मैंने सोचा चलो साथ ही साथ ब्लॉग भी शूट कर लें, लेकिन एरिया बहुत ज़्यादा नॉइसी था और हमें मिल गई थी विंडो वाली जगह जहाँ से बहुत फ्रेश एयर आ रही थी। और ये देखो एम्बियंस इनका, छोटा Shimla वाला आशियाना जो है उसका एम्बियंस ऐसा कुछ है अंदर से। और ये देखो कैटल में इन्होंने हमें चाय भी दे दी थी। चाय हमने दो लोगों की मंगवाई थी, लेकिन हाँ अगर आप तीन लोग हो तो दो लोगों की चाय ऑर्डर करो, that will be sufficient for three people. <laughs> I think that will work, obviously that will work. लेकिन दो कप ही देंगे ये, इसलिए बेटर है कि आप तीन लोगों की चाय मंगा लो। और साथ में देखो इन्होंने ना गिलास को जो है रैप करके रखा है गिफ्ट पेपर के साथ और उसके अंदर डाले हैं टिश्यू, जो कि मुझे बहुत फ़नी लग रहा था क्योंकि इतना बड़ा रेस्टोरेंट है। मुझे लगा कि यार थोड़ा तो पैसा इन्वेस्ट करो और अच्छी चीज़ें लो। चलो फना पार्ट, तो मैंने पापा को ऑफ़र करी चाय। चाय तो हम हिमाचलों का प्यार होता है, ऑल्दो जितनी मर्ज़ी गर्मी हो जाए हिमाचल में चाय तो मिलेगी ही मिलेगी आपको, और पी के आपको बहुत ही फ्रेश फील होता है। हाँ, लेकिन गर्मियों में आजकल चाय पीना बहुत ही रिस्क का काम है क्योंकि एक तो इतनी ज़्यादा गर्मी हो चुकी है Shimla में और ऊपर से गर्म चाय। लेकिन चाय यहाँ की अच्छी थी, चाय पी के मुझे काफ़ी अच्छा लगा। बर्गर भी इनका अच्छा था। और चाय यहाँ पर जो आपको चाय का प्राइस रहता है वो यहाँ पर था थर्टी रुपीज़, और जो हमने बर्गर ऑर्डर करा था तो ये था सेवेंटी फाइव रुपीज़ का। तो पापा और मैंने हाफ हाफ लिया था और मैं पापा को भी सिखा रही थी कि कैसे खाया जाए इसे, क्योंकि पापा को नहीं पता ऐसी चीज़ें कैसे खाई जाती हैं। हाँ, तो मैं पापा को बोल रही थी कि इस तरह से इसे होल्ड करो सो that कि आप इसको अच्छे से खा सको। तो पापा को हंसी आ रही थी बहुत ही ज़्यादा, लेकिन फिर हमने इसे इंजॉय करा। और फिर मैं उनको पूछ रही थी कि पापा कैसा लग रहा है आपको। पापा का रिव्यू तो बहुत ही नॉर्मल था कि ठीक ही जैसा है, नॉट सो गुड। लेकिन हाँ <laughs> मुझे तो मतलब ऐसा लगा कि बर्गर जैसे अगर फ़र्स्ट टाइम कहीं ट्राई करना था ना तो पापा को थोड़ा तो अच्छा मिले, तो वैसा था ये। क्योंकि कई बार बर्गर जैसे मेरा कुछ एक्सपीरियंस रहा है, मैंने एक बार जो है त्रिशूल बेकर्स, आपने सुना होगा बहुत फेमस है मॉल रोड पर, मैंने वहाँ पर बर्गर ट्राई किया, आई थिंक वो सेवेंटी रुपीज़ का था।
That was veg burger only और लेकिन उसके अंदर कुछ भी वेजीज़ नहीं डाली गई थी और बहुत ही गंदा सा टेस्ट था उसका और मुझे वो टोटल वेस्ट ऑफ मनी लगा। और मैंने उन्हें बोला भी कि मुझे अच्छा नहीं लगा आपका बर्गर और मैंने शायद उसमें हार्डली चार पांच बाइट लिए होंगे और फिर मैंने वो थ्रो कर दिया था डस्टबिन में क्योंकि वो बिल्कुल ही बहुत ही ज़्यादा ख़राब था। लेकिन यहाँ पर बर्गर ट्राई करके मुझे तो अच्छा लगा, पता नहीं पापा को कैसा लगा होगा। तो हमने यहाँ पर चाय वाय पी, फिर हम लोगों ने यहाँ पर जो है बर्गर खाया। उसके बाद हम थोड़ी देर यहाँ पर एंजॉय कर रहे थे बैठ के, क्योंकि हम बिल्कुल विंडो वाली सीट पे बैठे हुए थे ना, जैसे कि मैंने आप सभी को पहले बताया। तो वहाँ से बहुत फ्रेश एयर आ रही थी, तो थोड़ा बैठ के सुकून सा फील हो रहा था, क्योंकि Shimla में आजकल टेम्परेचर काफ़ी हाई हो गया है, मतलब कंपैरेटिवली हाई है, ऑल्दो मतलब चंडीगढ़ जैसा हाल तो नहीं है, लेकिन हाँ जैसे Shimla में आजकल मौसम होता था ना, उसे काफ़ी ज़्यादा गर्मी हो गई है, जो कि हम हिमाचलियों के लिए तो यार बहुत ही बुरा है, क्योंकि हमें नहीं आदत होती है इतनी इतनी ज़्यादा गर्मी की।
तो मैंने पापा से पूछा कि आप।
आपको अच्छा भी लगा? तो पापा ने तो अपना रिव्यू बहुत ओके ओके दिया, लेकिन हाँ बर्गर का अगर मैं रिव्यू दूँ, ट्रू रिव्यू दूँ, तो मुझे अच्छा लगा। सेवेंटी फाइव रुपीज़ ऐसी जगह बैठने के भी आप चार्जेस करते हो, सर्विसेज के भी चार्ज करते हो, तो ऑब्वियसली that was worthful. और चाय भी इनकी अच्छी थी। उसके बाद मैंने पापा को बाय बोल दिया क्योंकि पापा को घर जाना था और मुझे वापस आना था रूम। तो मैंने ली हमारी लोकल बस और उसके बाद हम आ गए घूमते फिरते और थके हारे घर, क्योंकि आज के दिन मैं फिर से एग्जॉस्ट हो चुकी थी, क्योंकि इतनी ज़्यादा गर्मी है Shimla में और ऐसे में आपको अगर घर से बाहर निकलना पड़े तो बहुत रिस्की रहता है। तो मुझे ऐसे में घर से बाहर जाना बिल्कुल पसंद नहीं है। तो चलिए गाइस, इस ब्लॉग को यहीं एंड करते हैं। आप लोग तब तक Shimla की वादियों को एंजॉय करें, फिर मिलेंगे, बाय।